आप सुनने जा रहे हैं बेताल पच्चिसी की बीसवी कहानी बालक क्यों हसा चित्रकोट नगर में एक राजा रहता था वह एक दिन शिकार खेलने के लिए जंगल में गया गूमते गूमते वह रास्ता भोल गया और अकेला रह गया ठक कर वह एक पेड़ की चाया में लेट गया तभी उसे एक रिशी कन्या दिखाए दी उसे देखकर राजा उस पर मोहित हो गया थोड़ी दिर में रिशी स्वयम वहाँ पर आ गया रिशी ने पूछा तुम यहां कैसे आए? राजा ने कहा मैं शिकार खेलने आया हूँ रिशी ने बोला बेटा तुम क्यों जीवों को मार कर पाप कमाते हो तब राजा ने यह वादा किया कि अप से मैं शिकार नहीं खेलूगा खुश होकर रिशी ने कहा तुम जो चाहो वह मांग सकते हो तब राजा ने रिशी कन्या मांगी और रिशी ने खुश होकर दोनों का विवाह कर दिया राजा जब उससे लेकर चला तो रास्ते में उसे एक भैंग कर राक्षस मिला वहां बोला मैं तुमारी रानी को खा जाऊंगा अगर तुम चाहते हो कि वहां बच जाए तो साथ दिन के भीतर एक ऐसे ब्राह्मन पुत्र का बलिदान करो जो अपनी इच्छा से अपने आपको दे दे और उसके माता पिता मरते समय उसके हाथ पैर पकड़े डर के मारे राजा ने उसकी बात मान ली वहां अपने नगर को लोटा और अपने दिवान को सब हाल कह सुनाया दिवान ने कहा आप परिशान नहों मैं कोई उपाय करता हूँ इसके बाद दिवान ने साथ बरस के बालक की एक सोनी के मूर्ती बनवाई और उसे कीमती गहने पहना कर नगर नगर और गाउं गाउं गुमाया और यह कहलवा दिया कि जो कोई भी साथ बरस का ब्राह्मन का बालक अपने आपको बलिदान के लिए देगा और बलिदान के समय उसके माता पिता उसके हाथ पेर पकड़ेंगे उसी को यह मूर्ती और सौ गाउं मिलेंगे यह ख़बर सुनकर एक ब्राह्मन बालक राजी हो गया उसने माबाप से कहा पिता जी आपको तो बहुत पुतर मिल जाएंगे मेरे शरीर से राजा की भलाई होगी और आपकी गरीबी भी मिट जाएगी माबाप ने मना किया पर बालक ने हट करके उन्हें भी राजी कर लिया माबाप बालक को लेकर राजा के पास गए राजा उन्हें लेकर राक्छस के पास गया राक्छस के सामने माबाप ने बालक के हाथ पैर पकड़े और राजा उसे तलवार से मारने को तयार हुआ उसी समय बालक बड़े जोर से हसा इतना कहकर बेताल बूला हे राजन यह बताओ कि वह बालक क्यों हसा राजा ने फौरण उत्तर दिया इसलिए कि डर के समय हर आदमी रक्षा के लिए माबाप को पकारता है माबाप अगर ना हो तो पीड़तों की मदद के लिए राजा आ गया आता है राजा ना कर सके तो आदमी देवता को याद करता है पर यह तो बालक के साथ कोई भी न था माबाप स्वयम हाथ पैर पकड़े हुए थे राजा तलवार लिए खड़ा था और राक्षस बक्षक हो रहा था ब्राह्मन का लड़का परोपकार के लिए अपना शरीर देने जा रहा था इसी हर्ष और अजरच की वजह से वह हसा होगा इतना सुनकर बेताल अंतर ध्यान हो गया और राजा फिर से उसे लेकर लोटा तब रास्ते में बेताल ने उसे अगली कहानी सुनाई दोस्तों ये थी पूरी कहानी आप सुन रहे थे बेताल पच्चेसी की बीसवी कहानी बालक क्यों हसा अगली कहानी तक आप मेरे साथ बने रहे आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद